एयरपोर्ट पर पहुंचे यात्रियों की स्क्रीनिंग की गई और सभी यात्रियों के सामान को भी सैनिटाइज किया गया।
आज से घरेलू उड़ान सेवा शुरू हो गई है, जयपुर एयरपोर्ट पर है। और एयरपोर्ट आप पर आप देखिए कि जो लोग भी आ रहे हैं सबसे पहले उनका टेम्परेचर चेक किया जा रहा है, फिर उसके बाद में प्रॉपर सैनिटाइज किया जा रहा है, बैग को चारों तरफ से घुमाकर चेक किया जाता पूरा सा। और अब खास इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं इस तरीके से कि पूरी तरीके से लोग अब सैनिटाइज कराएं, फिर उसके बाद में मैं आए। और लोगों ने किस तरीके से अपने सावधानी बरत रखी है। जी आप बताएं, नाम बताएं, कहाँ जाएंगे आप लोग?
मेरा नाम सर हेमराज मीना है। मैं हैदराबाद रेलवे डिपार्टमेंट में जॉब करता हूँ सर। मैं हैदराबाद जाना है सर।
हैदराबाद जा रहे हैं।
जी सर।
यहाँ पर हम देख रहे थे कि आपका टेम्परेचर चेक किया, फिर सैनिटाइज किया, क्या क्या किया?
सर नहीं सर, ये बहुत अच्छा प्रोसेस है एक अच्छी जानकारी के लिए, बीमारी से बचने के लिए सर।
तमाम सावधानी एहतियात के साथ में यहाँ पर सबसे पहले जो लोग भी जो पैसेंजर्स आ रहे हैं जा रहे हैं उनका सबसे पहले टेम्परेचर चेक किया जा रहा है, फिर उनके बैग सैनिटाइज कराए जा रहे हैं आ रहे हैं और उसके बाद में आ, सबकी अंदर बोर्डिंग कराई जा रही है। आ, तमाम तरीके की यहाँ आप देख सकते हैं कि उसके बाद में भी आगे बोर्डिंग के बाद में आप, आप सी I S F के जो जवान हैं यहाँ पर किस तरीके से आप देख सकते हैं कि आ, सीधा टच नहीं हो इसलिए ग्लास के ज़रिए एक दूरी रखी जा रही है।
अहमदाबाद से उड़ानें शुरू होने पर कई ऐसे यात्री भी पहुंचे जो लंबे समय से अपने घर जाने का इंतजार कर रहे हैं। अहमदाबाद से आज बयालीस विमान उड़ान भरेंगे।
अहमदाबाद एयरपोर्ट पर सात दिन बाद आज यहाँ से जो फ़्लाइट्स है वो शुरू हो चुकी है। और आप देखिए कैसे है शुरुआत, जब यहाँ पर एयरपोर्ट पर जब पहुँचते हैं तो जो बैग है उसको सैनिटाइज़ किया जाता है। कई जो प्रवासी हैं वो कई समय से यहाँ पर, दो महीने से ज़्यादा वक्त हो चुका है लोग यहाँ पर फंसे हैं। एक बुज़ुर्ग महिला हैं, उनसे बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
रंजन बेन मोदी।
रंजन मैम, थोड़े यहाँ से। हाँ, हाँ रंजन मैम, किस तरीके की तकलीफ हुई, कितने दिन यहाँ पर रहे, क्या हुआ
यहाँ हम दो महीने रहे और तकलीफ तो नहीं हुई। हम आश्रम में रहे थे, आश्रम में गए थे हमारे गुरु के, उधर ही रहे और उधर से इधर आए।
जब lockdown घोषित हुआ? क्या लगा, एक हुआ, दो हुआ, तीन हुआ, कैसे फिर?
हमारे को बहुत तकलीफ हुई क्योंकि एक तो इधर गर्मी बहुत है, टेम्परेचर बहुत है, वो भी हमारे को नहीं सहन हुआ। लेकिन इधर सब सब आश्रम में सब विधि थी, हमारे को कुछ तकलीफ नहीं हुई। दवा खाना नहीं, मेरे मिस्टर है इधर।
तो आप अकेले आए हैं यहाँ पर? जो बुजुर्ग महिला है जो कह रहे हैं कि यहाँ पर वो आश्रम में आई और यहाँ पर फंस गई। और आप देख रहे हैं कि इस तरीके से लगातार जो लोग आ रहे हैं वो उनकी जो बैग्स है वो सैनिटाइज हो रही है और एक के बाद एक व्यक्ति को यहाँ जो टूरिस्ट हैं उनको जाने दिया जा रहा है। इसके बाद जो सेकंड जो काउंटर है वहाँ पर थर्मल स्कैनिंग होता है। यहाँ पर जिस तरीके से देखिए वहाँ पर जो थर्मल स्कैनिंग हो रहा है कि टेम्परेचर है या नहीं। उसके बाद कतारबद्ध रूप से यहाँ से अंदर जाना होता है और जो जिनकी जो प्रोसेस जो बनाई गई है, एक एस ओ पी तैयार की गई है मिनिस्ट्री ऑफ एविएशन की ओर से, उसके मुताबिक यहाँ पर फिलहाल जो टूरिस्ट हैं वो लगातार आ रहे हैं। और जो लोग खास ज़्यादातर लोग जो फंसे थे पिछले lockdown में और lockdown के बाद उनको जाने की एक मौका मिला है यहाँ से और उसके चलते अब आज फ्लाइट के जरिए यहाँ से निकल रहे हैं। कैमरामैन पंकज के साथ जनक दवे, news eighteen India, Ahmedabad.
Patna एयरपोर्ट पर पहुंचे यात्री मास्क लगाए हुए नजर आए और कोरोना से बचाव के लिए सोशल डिस्टेंसिंग अपनाते भी दिखाई दिए।
कोरोना संकट के बीच लंबे अंतराल के बाद आज पहली फ्लाइट पटना पहुंची है। तस्वीरों में भी आप साफ तौर पर देख सकते हैं, अराइवल गेट से लोग धीरे धीरे बाहर निकल रहे हैं, सोशल डिस्टेंस मेंटेन करते हुए तस्वीरों में भी आप साफ तौर पर देख सकते हैं। तो आज जो यह पहली फ्लाइट पहुंची है, लोग जो है वो धीरे धीरे बाहर निकल रहे हैं और साफ तौर पर जो यहाँ पर सी I S F के जवान हैं या फिर जो फ्लाइट में काम करने वाले लोग हैं, वो लोगों को यह संदेश भी दे रहे हैं कि किस तरह से उनको बाहर निकलना है और सोशल डिस्टेंस मेंटेन करना है। तस्वीरों में भी आप साफ तौर पर देख सकते हैं। तो हम जो यात्री यहाँ पहुँचे उनसे जानते हैं, ये बताइए क्या कुछ बदला हुआ था आज यात्रा में?
यात्रा में हम लोगों के साथ पूरे प्रोटेक्शन के साथ हम लोगों को लाया गया है, सेफ्टी किट के साथ लाया गया है, चौदह दिन का क्वारंटीन की फैसिलिटी है। और मैं बहुत खुश हूँ, अपने बिहार आया हूँ मैं दो महीने बाद, क्योंकि आज का आज जो है ईद है, आज ईद है इसलिए और मेरे लिए और भी ज़्यादा खुशी है। मैं अपने परिवार के साथ ईद मनाने आ गया बिहार।